आज का जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया था पोस्टपोनमेंट के रिगार्डिंग में, इसके बाद कुछ स्टूडेंट्स का डाउट आ रहा है, तो वो डाउट इस वीडियो में पूरा क्लियर हो जाएगा। तो प्लीज़ स्टूडेंट्स वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा ताकि आपके मन में कोई भी डाउट ना रहे। ये Q and A session है, अगर आपका एग्जाम पोस्टपोन नहीं हुआ या आपको कोई भी इसके रिलेटेड डाउट ही नहीं है तो प्लीज़ वीडियो को स्किप कर दीजिएगा, अपना टाइम बचाइएगा। जो एग्जाम पोस्टपोन होने वाला था इसके रिलेटेड मैंने इंटरनल न्यूज़ में तीन से चार दिन पहले मैंने वीडियो बना करके आप लोगों को इन्फॉर्म किया था। जो लोग भी रेगुलर फॉलो करते हैं उनको पता होगा कि मैंने आप लोगों को इन्फॉर्म किया और ये भी बताया था कि जल्द ही इसके रिलेटेड ऑफिशियल नोटिफिकेशन ICAI का क्लेरिफिकेशन जरूर ऑफिशियल वेबसाइट पे आएगा। आप लोग विश्वास नहीं करोगे, पूरे यूट्यूब पे Chartered Studies ने सबसे पहले अपडेट किया था कि सीए एग्जाम पोस्टपोनमेंट आज का अनाउंसमेंट के रिगार्डिंग। जैसे ही वेबसाइट पे आया कुछ देर के बाद आपको Chartered Studies के यूट्यूब चैनल पे ऑफिशियल अपडेट आ गया था कि इस इस जगह के एग्जाम को पोस्टपोन कर दिया गया। आप लोगों को मैं thank you बोलना चाहूंगा जो इतना दिनों से पिछले तीन चार सालों से आप लोग ट्रस्ट कर रहे हो Chartered Studies पे। एक नॉर्मल सा डाउट है जो कि कुछ कुछ स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं, क्या सारी जगह के एग्जाम को पोस्टपोन किया गया, जिसका जवाब है बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पे क्लियर ऑफिशियल नोटिफिकेशन में लिखा है दो जगह के एग्जाम को पोस्टपोन कर दिया गया। क्या सिर्फ उस दो जगह के एग्जाम को सारे एग्जाम को पोस्टपोन किया, जिसका जवाब है बिल्कुल भी नहीं। आप लोग प्लीज ऑफिशियल नोटिफिकेशन, वो वीडियो ध्यान से नहीं देखते हो, कम से कम ऑफिशियल नोटिफिकेशन को सही से पढ़िए प्लीज स्टूडेंट। सिर्फ और सिर्फ छत्तीसगढ़ जो स्टेट है वहां पे सात नवंबर का सीए फाइनल का एग्जाम है, उस पेपर को सिर्फ उसी पेपर को पोस्टपोन किया गया, बाकी किसी को नहीं। और उस जो सात नवंबर वाला पेपर कब होगा, उन्नीस नवंबर दो हजार तेईस को फेज वन का। फेज टू में छत्तीसगढ़ स्टेट्स और मध्य प्रदेश, और सिटी नेम भी आपके स्क्रीन पे शो करे कहां कहां के एग्जाम को। उसको सत्रह नवंबर दो हजार तेईस को सीए इंटरमीडिएट ग्रुप टू का पेपर एट है उसको पोस्टपोन कर दिया गया। उसका पेपर भी कब होगा, उन्नीस नवंबर दो हजार तेईस को। सात नवंबर वाले पेपर को पोस्टपोन किया गया और साथ में सत्रह नवंबर वाले पेपर को पोस्टपोन किया गया, सिर्फ ये दो स्टेट का। और सिटी नेम ऑलरेडी आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है। इसके अलावा बाकी दूसरे स्टेट के एग्जाम को पोस्टपोन नहीं किया, एज पर शेड्यूल ही हो रहा है। बाकी जगह सीए इंटरमीडिएट सीए फाइनल का एग्जाम एज पर शेड्यूल हो रहा है, दूसरे स्टेट्स में एज पर शेड्यूल ही हो रहा है, उन जगह के एग्जाम को पोस्टपोन नहीं किया गया। अब डाउट आ सकता है क्या इसके रिलेटेड एडमिट कार्ड अलग आएगा, जिसका जवाब है बिल्कुल भी नहीं, सेम एडमिट कार्ड रहेगा। सेंटर भी सेम है, सेम सेंटर पे एग्जाम हो रहा है, जो कि सात के जगह पे नाइनटीन हो गया और सत्रह नवंबर के जगह पे नाइनटीन हो गया। लेकिन ये सारे शहरों के एग्जाम को पोस्टपोन नहीं किया गया। बार बार ध्यान से बातें को सुन लीजिएगा। एक और डाउट आ रहा था, जो इस शहर में सेंटर दिए उन्हीं का एग्जाम पोस्टपोन हुआ, ऐसा नहीं कि वो इस शहर के स्टूडेंट्स होंगे और सेंटर बाहर दे दिए होंगे तो उनका एग्जाम पोस्टपोन नहीं, इस शहर में जिनका एग्जाम हो रहा है उसी का एग्जाम को पोस्टपोन हुआ। एक और डाउट आ सकता है, क्या क्वेश्चन पेपर सेम आएगा दोनों एग्जाम का, जिनको जो सात या सेवनटीन को एग्जाम देंगे, जो नाइनटीन को एग्जाम होगा सेम आएगा, जिसका जवाब है बिल्कुल भी नहीं। क्वेश्चन पेपर सेम कैसे आ, आ सकता है, अलग आएगा क्वेश्चन, सेम कैसे आ सकता है। और हाँ, I hope कि आपका डाउट क्लियर हो गया। डाउट क्लियर नहीं हुआ है तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूं, उसको आप लोग ध्यान से पढ़िएगा। और आपके मन में कोई एडिशनल डाउट है तो यूट्यूब कमेंट बॉक्स ओपन है, आप वहां पे मुझसे पूछ लीजिएगा। और हाँ स्टूडेंट्स, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए, जिससे सीए रिलेटेड एक भी इंपॉर्टेंट अपडेट और अनाउंसमेंट मिस ना हो।